physics की NCERT, physics की NCERT कौन है, क्या है? तो बेटा मैं आपको अगर सिंपल शब्दों में समझाऊं तो physics की NCERT आपके एक ऐसे रिश्तेदार की तरह है जिसको आप देखना नहीं चाहते, जिससे आपको घोर नफरत है। दूसरे लोग भी आकर के आपसे बोलते हैं कि भाई इससे दूर रहे, ये तुझे बर्बाद कर देगा, लेकिन आप उसका साथ नहीं छोड़ते, आप उसकी संगत नहीं छोड़ते, फिर भी आप उसके साथ रहते हैं। एक दिन आप जाकर के कहीं पर ऐसे उलझ जाते हैं कि कोई और आपकी मदद नहीं कर पाता। सारे दुनिया में सिर्फ वो एक रिश्तेदार होता है जो उठ करके आपके साथ खड़ा होता है, आपकी मदद कर पाता है। ऐसी है physics की NCERT. एक दिन आप neet के किसी क्वेश्चन में ऐसे उलझ जाओगे कि कोई और नॉलेज आपकी मदद नहीं कर पाएगा। सिर्फ physics की NCERT उस दिन उठ करके आपके साथ खड़ी होगी और वो नॉलेज आपके काम आएगा, आपको उस क्वेश्चन का आंसर बता पाएगा, क्योंकि आपने physics की NCERT का साथ नहीं छोड़ा। तो बेटा physics की NCERT के अंदर क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं, क्या चीकू भैया सब कुछ पढ़ना है, क्या सब कुछ नहीं पढ़ना, यही बताने के लिए मैं आया हूं। मेरा नाम है Anupam Upadhyay बेटा और मैं आपका Unacademy NEET के इस चैनल पर स्वागत करता हूं। तो आज का जो सेशन है इसमें हम बात करने वाले हैं पांच ऐसी चीजों के अंदर, पांच ऐसी चीजों के बारे में जो physics की NCERT में आपको पढ़नी ही पढ़नी है, सबसे इंपॉर्टेंट से लेकर लीस्ट इंपॉर्टेंट तक। चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं बेटा। आपको पहली जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज physics की NCERT में पढ़नी है उसका नाम है पॉइंट्स टू पॉन्डर। क्या चीजों पे मेरे को physics की NCERT की सब लाइन बाय लाइन पढ़ देनी है? नहीं, हर कुछ लाइन बाय लाइन नहीं पढ़ना। इसीलिए लोग बोलते हैं इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि लाइन जैसे नहीं पढ़ना है। पर क्या कुछ नहीं पढ़ना? नहीं पढ़ना है। तो मैं आपको बता रहा हूं सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, अगर कुछ भी नहीं पढ़ रहे, सिर्फ एक चीज पढ़ना है तो वो क्या पढ़ेंगे? पॉइंट्स टू पॉन्डर। सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है पॉइंट्स टू पॉन्डर। चीकू भैया ये क्या है, चैप्टर की समरी है? नहीं, ये चैप्टर की समरी नहीं है। ये क्या है तो, तो ये बेटा ये आपको बताता है चैप्टर के अंदर क्या क्या, चैप्टर के अंदर क्या क्या विचार हैं, चैप्टर के एक जगह से दूसरे चैप्टर से कैसे संबंध है, चैप्टर को मतलब क्या <laughs> ये कैसी बात बोल रहे हो। तो बेटा एक चैप्टर के, एक चैप्टर का दूसरे चैप्टर के साथ रिश्ता कैसा है, मतलब ये किसी और चैप्टर से कैसे कनेक्ट होता है, इस पर किस तरह के कॉन्सेप्ट रियल लाइफ से कनेक्ट होते हैं। तो यहां पर आपको चैप्टर के बारे में फूड फॉर योर थॉट है, आपके दिमाग में कोई ना कोई चीज है कि चैप्टर के बारे में आप इसी तरह से और सोच सकते हैं। ये सारी चीजें will actually make you ponder, okay. तो आपको एक्चुअली सोचने पे मजबूर करेगी चैप्टर के बारे में। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या चाहिए, अगर ये पढ़ना और भी कुछ पढ़ना चाहते हैं तो, और आपको चैप्टर के आखिरी में इस तरह की एक टेबल दी होगी। ये टेबल आपको क्या बताएगी बेटा, ये टेबल आपको सारे के सारे यूनिट्स चैप्टर के, उस चैप्टर के अंदर जो यूज हुए सारे के सारे डायमेंशंस और उनके फिजिकल, जो भी फिजिकल क्वांटिटीज यूज हुई हैं उन सभी के सिंबल, डायमेंशन, यूनिट, ये सारी सारी चीजें आखिरी में रिमार्क भी लिखा होता है, वो सारी चीजें आपको बताने वाली है, ठीक है। वेक्टर, स्केलर, हर तरह की चीज आपको यहां पर देखने को मिल जाएगी। इसके बाद चीकू भैया ये भी देख लिया, अब और कुछ देखना है तो क्या देखें, और कुछ देखना है तो समरी देखें। बेटा समरी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है इस पूरे चैप्टर का, क्योंकि समरी क्या करता है, पूरे चैप्टर को रिकॉल कर देता है। आप खुद समझिए कि पूरे चैप्टर के अंदर की जितनी भी point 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 करके इंपॉर्टेंट चीजें दी होगी वो सब कुछ समरी में लिखी है, सब कुछ जो भी पढ़ाया गया है सब कुछ समरी में लिखा है, जो इन्हें लगता है चैप्टर में इंपॉर्टेंट है वो समरी में लिखा है। तो आप जब शॉर्ट नोट्स बना रहे हैं, आप कहीं भी कोई चीज ऐसे आपने शॉर्ट नोट्स बनाए हैं तो उस शॉर्ट नोट्स के अंदर अपने जो भी लेक्चर लेक्चर देख करके आपने शॉर्ट नोट्स बनाए, उसके अंदर समरी के कुछ पॉइंट्स, समरी पढ़ें, इसके कुछ पॉइंट्स वहां पर डाल लें, पॉइंट्स टू पॉन्डर के कुछ पॉइंट वहां पर डाल लें, तो आप एकदम सॉलिड तरह से अपने शॉर्ट नोट्स को और ज्यादा मजबूत कर पाएंगे। यप, तो बेटा इनफैक्ट मैं आपको बताता हूं कि यहां पर देखिए मेरे पास रखी है इस तरह से physics की NCERT. जब भी मैं, मैं लेक्चर लेने जाता हूं तो बेटा मैं क्या करता हूं, मैं पॉइंट्स टू पॉन्डर और समरी को देख करके जरूर जाता हूं ताकि मेरे से इनसे रिलेटेड कोई पॉइंट मिस ना हो जाए। ठीक है, तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी एक नीट को, आपकी, अ, प्रिपरेशन को कंप्लीट करने के लिए। ये तीन चीज आप जरूर देखें। अगर इसके बाद आपके पास और समय है तो आप चौथी चीज देख सकते हैं, इसके अंदर के सारे के सारे ग्राफ, इस तरह के बहुत सारे ग्राफ दिए होते हैं। अब बेटा ये ग्राफ के नीचे इनके, इनसे रिलेटेड इंफॉर्मेशन लिखी होती है, तो ये सारे के सारे ग्राफ देखें, इन ग्राफ के आसपास के डायग्राम जो भी हैं वो सब चीज को देखते हुए जरूर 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 सारी चीजों को कंप्लीट करें। या आखिरी चीज एक और क्या कर सकते हैं, क्योंकि फिफ्थ चीज तो बेटा आप सॉल्ड एग्जाम्पल्स देख सकते हैं। आपको यहां पर हर जगह पर पूरी NCERT में भर भर के example one two three four solved example मिलेंगे, जरूर देखो, क्योंकि बेटा कितनी बार क्या होता है कि यही एग्जाम्पल उठा करके एग्जाम में सीधे सीधे पूछ लेते हैं, सीधा पूछ लिया एग्जाम्पल, एग्जाम्पल पूछ लिया, एग्जाम्पल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया, ये एग्जाम्पल को हटा करके असर्शन रीजन बना करके कुछ पूछ लिया। बेटा इस एग्जाम्पल, एग्जाम के डायग्राम जैसा या इसी सेम कॉन्सेप्ट जैसा एक क्वेश्चन एग्जाम्पल जैसा वहां पर पूछ लेते हैं। ठीक है, अब चीकू भाई ये सब सॉल्व कर लिया, क्या एक्सरसाइज सॉल्व करूं या नहीं करूं? तो बेटा एक्सरसाइज अगर आपके पास बोनस है, मैं सजेस्ट करूंगा आप एक्सरसाइज सॉल्व मत करो, क्योंकि अगर आपने बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व कर रखे हैं, देखो बेटा किसके लिए मना कर रहा हूं वो भी सुन लो। अगर <clears throat> कोई ऐसा इंसान है जिसने बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व कर रखे, बहुत ही सारे क्वेश्चन, मतलब उसने यार बहुत सारी प्रैक्टिस कर ली, लेक्चर नोट्स के सब कर लिए, डीपी भी कर ली, एक्सरसाइज कर ली, कोचिंग का मटेरियल कर लिया, अब उसको करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं वहां कवर हो गए। पर कोई इंसान है जिसने बहुत ही कम प्रैक्टिस करी है, अब वो NCERT पढ़ने की कोशिश कर रहा है, तो क्या वो एक्सरसाइज सॉल्व करे? तो बेटा वो जरूर कर ले, क्योंकि उसने इनफ क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं करी कि ये सारे कवर हो गए हो। तो एक्सरसाइज कर लें, इसके सॉल्यूशंस भी इजीली मिल जाते हैं आपको, इसके एक्सप्लेनेशन भी इजीली मिल जाते हैं, तो ये जरूर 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 कर ले। ओके, अगर आपने कम क्वेश्चन की प्रैक्टिस करी है तो। एक और क्वेश्चन बनता है भैया इलेवंथ करूं या ट्वेल्थ करूं, कौन सी NCERT पहले करूं? तो बेटा ट्वेल्थ की NCERT जो है उसका वेटेज ज्यादा है, ट्वेल्थ का सिलेबस ज्यादा पूछा जाता है। ट्वेल्थ की NCERT में बेटा जो थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है या फिर जो यूनिट्स डायमेंशंस हैं वो सारी चीजें ज्यादा निकल के आती है। तो ट्वेल्थ की NCERT आप अगर चाहें तो पहले कर सकते हैं। क्लियर है? अब यहां पर आखिरी चीज बचती है कि चीकू भैया कुछ और अच्छा बता दो, तो कुछ और अच्छे में मेरे पास है कि आपके पास Unacademy का रिपब्लिक डे का ऑफर है बेटा। रिपब्लिक डे के ऑफर में आपको 40% तक ऑफ मिल जाएगा Unacademy के सब्सक्रिप्शन पे। ठीक है, अगर आप नीट के स्टूडेंट हो तो आपको, आपको यहां पर सिर्फ ANUP code use करना है। चीकू भैया और कुछ बताओ, और कुछ में बेटा आपके पास ये है कि भैया आप सीधे सीधे साक्षात मुझसे लाइव क्लासेस में पढ़ सकते हैं। लाइव क्लासेस मतलब, अ, पेड प्लेटफॉर्म पे जो प्लस क्लासेस होती है वहां पर आप पढ़ सकते हैं इंटरेक्ट करके सिर्फ 6000 में। वो कौन सा है? All, all star crash course है। कोड आपको फिर से यूज करना है ANUP। बेटा दोनों तरह की चीजों में आपको फायदा मिल जाएगा। चीकू भैया ऐसा कोई चीज बताओ जिसमें हमें कोई पैसा ना लगे, तो बेटा बहुत ही बढ़िया चीज। यहां पर देखो Unacademy सेट करके एक एग्जाम है, स्कॉलरशिप टेस्ट है, अगर आप दोगे तो देने का कोई पैसा नहीं है, फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट है। अगर आप दे रहे हो तो बेटा 90% तक की स्कॉलरशिप मिल जाएगी, लैपटॉप, मोबाइल ये सब भी गिफ्ट में मिल सकता है, और ANUP कोड यूज नहीं करना, फ्री है, ठीक है। बस यही थे आपके सरप्राइज, सरप्राइज सारे। तो आप एक काम करिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट करके बताइए सेशन कैसा लगा, और ये पांच चीजें आपको कवर करके जानी है, बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है आपके लिए, ठीक है। चलते हैं, दिस इज मी चीकू भैया signing off, bye bye, good night, tata.